राश्ट्रिये सुन्सेक संग प्रतिनी सभा दो हजार तेईस में आप सब का स्वागत है अभिनंदन है प्रेस में इस कारिकव में उपस्थित कुछ अधिकारियों काव में परिच्य करवा रहा हूँ मेरे एकदम बाई और श्री नरेंदर जी ठाकूर हम सब के अधिकतर के सुपरिचित है अखिल भारतिय सह प्रचार प्रमुख है आप हिमाचल से है 1992 से आप संग के प्रचार प्रमुख है आज कल आपका केंदर दिल्ली है श्रीमान आलोग जी आप भी संग के अखिल भारतिय सह प्रचार प्रमुख है मेरट उत्र प्रदेश से आप 1988 से संग के प्रचारक हैं आपका केंद्र रांची है श्रीमान सुनील जी अंबेकर आप आखिल भारतिये प्रचार प्रमुख हैं आपका केंद्र भाग्य नगर हैद्राबाद आपका केंद्र है नागपूर महराष्ट से आप 1990 से संग के प्रचारक है आज हमसे जो बाच्चीत करेंगे डॉक्टर मनमोन वैद्य आप सह सरकारवाँ हैं इससे पूर्व आप संग के अखिल भारतिये प्रचार प्रमुख भी रहे हैं आप नागपूर से ही हैं और 1983 से आप संग के प्रचारक हैं भोपाल आजकल आपका केंद्र है मैं आध्रणिय श्री डॉक्टर मनमोन वैद्य जी से निवेदन करूंगा कि वो आप से बाच्चीत करें सेवा साधना ग्राम विकास केंद्र के इस दिवियो परिशर में आप सब का हर्दिक स्भागत हैं कि संगय के समय सोंसओ कोने श्री माधव जन्य सेवा नयास केẩ modify से ये सेवा साधना ग्राम विकास के इंद्र की शुरॉबात की है बुक्धता इसमें ब्नगाविन विकास के दुष्टरी से किसानों को और युवकों को कौशर विकास खेती के लिए ट्रेनिंग दिया जाएगा कि यहां पर अस्पताल पुस्तकालाई विशाल खेल परिसर कोशर विकास केंद्र योग साधना केंद्र जैवीगब जीरो बजट खेती नशा मुक्ती न्याय चोपाल जैसे प्रकलप संचालित होंगे कि अब तबी इसके आरंब हुआ है दिरे जिरे कभी आप समय लेकर इस तरह परिसर भी देखने के लिए आएक संग की जो अख़िष्भारतिये प्रमुख के ठक हो हती है अखलिभारतिये प्रतियों सभा जो साल में बार मार्श में होती है इसके भारे हिम आपको वैसे दो दिन पहले जानकारी मिली है तो सारे देशा से संग के प्रतिनित सक्रिय स्वेंशकों में से पहले प्रान तो प्रतिनित और उनमें से अखिल बारती प्रतिनित चुने आते और तीन साल के लिए ये प्रतिनित सरकार्यवा का चुनाव भी करते हैं ये प्रतिनित सभा संग क के सरवोचे निर्ने करने वाला यूनिट है कि यह बैठक तीन दीन चलेगी कि वार्षी गहवाल भी सरकारी वहां यहां प्रस्तूत करते हैं आप सब को उसकी कॉपी मिलेगी एक साल भर का लेखा जोका होता है कि संग के शाखा की स्ट्रेंग संग कारी की स्ट्रेंग हम लोग चार पद्दति से मेजर करते हैं एक कितने स्थानों में संग कार्य है दयनीक शाखा चलती अइसे कितने स्थान है ये स्थानों में वुरद्धी हो यह प्रस होता है एक स्थान पर तीन-चार पास दस-वारा शाकाये भी हो सकती है ऐसी शाखा शाखा है कितनी है जहाँ पर शाखा शुरू होने की अभी तेहरी नहीं है वहाँ सब्ता में एक बार शाखा के माध्यम से लोग एकत राते हैं इस शाखा आपने देखिये होगी लेकिन शाखा इसे प्रोग्राम टो इनकलकिट सम कलेक्टीव क्वालीटीज एन्टू प्रैक्टिस ンक्वोस्ती स्मू कलेक्टिव लिए सारा भारत का सारा समाज एक है, सब समान है, सब मेरे अपने है, और मुझे समाज के लिए कुछ देना है, इसके अनुभूती या सौंसकार शाखा के माध्यम से होता है, और बोधिक स्तर पर इसको जानने के बाद भी इसका नियमित अभ्यास भी आवश्चक है, इसलिए दैनन दिन शांखा में जाने का एक आगरह होता है ऐसे सापता ही एक बार एकत राने वाले उतको सापता की विलंद केंद्र कहते हैं कि और जहां पर इसकी विश्यों की चर्चा करते हैं एक राष्टिया सामाजी कुषय तो ऐसे एक शाखा स्थान शाखाय सापता ही और हर में एक बार मिलने वाले को संग मंडली कहते हैं अभी वरतमान जो स्थिती है ऐसी है कि ऐसे 42,613 22,613 स्थानों में दैनिक शाखाय चल रही है इसमें शाखाओं की संख्या 68,651 है सापता ही मिलन के संख्या 26,877 है जिनको संग मंडली कहते हैं उनके संख्या 10,412 लास्ट एर की तुलना में प्रत्यक इसे में वृद्धी हुई है आपको जो प्रतिवारत मिलेगा यह उसका चार्ड दिया हुआ है लेकिन विशेश जो नोटेबल बात ऐसी है कि 1920 की मार्श के बाद पैंडेमिक करण सारा काम करेकुल ठफ हो गया था उसके बाद फिर से उसको ट्रैक पर लाने में हमारे कारेकरता सफल हुए है पैंडेमिक में साड़े पाच लाख स्वयंसों को ने लोगों की सेवाए की है और ये जान लेवा खत्रा होने के बावजुद स्वयंसों को बाहर निकले है और उसके बाद स्वेश्यों को ने प्रयातना करती हुई आज जो व्रद्धी हुई है तो स्थानों में करीब 3,700 ज्यादा व्रद्धी हुई है 2020 के तुलना में पुराना कार्यत तो स्थापित किया है उससे थोड़े आगे बढ़े हैं शाखाव में संख्या 6,160 बढ़ी है साप्ताइक मिलन संख्या 6,543 ये करीब 32 परसेंट राइस है बाकी प्रहिले जो पता है उसमें 10 परसेंट राइस है और संख्यमंडली में 1,680 संख्या बढ़ी है ये करीब 20 परसेंट राइस है शाखा साप्ताइक मिलन संख्यमंडली को मिलाकर देजवर में 79,355 स्थानों पर संख्या की रीच प्रत्यक्ष्या है और एक वर्ष में संख्या की सतावदी कार्यकाल आरंब होने के पहले ये रीच एक लाग तक पहुंचाने का संख्या का संकल्प है संख्या कार्यकरता के प्रक्षिशन के वर्ग होते हैं एक प्राथमिक शिक्षावर्ग होता है साथ दिन छुट्टे लेकर मोबाइल भाँ जमा करते हुए पुर्ण साधना में समय लगाना और तेरा साल के उपर कैसे का जो कार्यकरता सुभायम अपने खर्चे से वहाँ पर जाते हैं लास्ट येर ऐसे प्राथमिक शिक्षावर्ग में जिन्होंने वर्ग अटेंड किया इस संख्या एक लाख एक किस हजार एक सो सैटीस है अब ही संगर शिक्षावर्ग जो ट्वेंटी डेज ऐसे क्याम सोते हैं फरस्ट ये शेकेंड डियर थर्ड ये पुरे देश भर में रंटा पंदरा एप्रिल से आरंब होंगे जून अन्त तक चलते हैं कि इस साल करीब एक सो नौ ऐसे वर्ग होंगे ट्वेंटी डेज के जो लोग अपने कामका से नोकरी से कामधन्दे से छुट्टी लेकर अपने खर्चे से वहां पहुंच कर वहां रहने का और अपने खाने का शुल्ग देकर रहते हैं शिक्षन प्राप्त करते हैं करीब 20 ऐसे युवक कि इस वर शेस शीक्षा और भाग लेंगे ऐसा अंदाज है कि जो करीब कि 68,651 शाखा आए देश्वर में चल रही है इन शाखाओं को भी तीन कैटेगरीज है एक जिसमे कवल विद्यार्थी आते हैं ऐसी विद्यार्थी की शाखा 60 परसेंट है चालिस साल के उपर आयों के प्रेवड स्वेश्मय शाखा 10 परसेंट है और बाकि अंदाब 20 से जालिस की बीच मैं बुद्यार्थी नहीं है लेकिन काम काच कर रहे हैं तो तैसे कमाने वालों के शाखा है 30 परसेंट है यहने कमाने वालों के शाखा करीब टोटल मिलाकर 40 परसेंट और चात्र विद्यार्दूंग शाखा 60 परसेंट है कि संगा ने अपनी सुविदा कुरुण सार देशबर में कि 911 जिले बनाए है राज की जिलों से भी छोटे जिल्ले का इस स्थान पद है इस 911 जिलों में से 901 जिलों में संगा का प्रत्क्ष का रही है करीब 99 परसेंट होता है कि जिनको डेवलब्मेंट ब्लॉग या तहसिल कहते हैं उनको हमारे यहां खंड कहते हैं ऐसे 6663 कि ऐसे खंड है कि उसमें करीब 88 परसेंट खंडों में प्रत्क्ष से शाखा है कि अब सोब परसेंट करने का संगा का प्रयास रहेगा उसके नीचे कि दस बारा गावों को सम्मूं जिनको मंदल कहते हैं ऐसे 59,326 मंदल सारे देश भर में हैं तो इन में से 26,498 मंदलों में प्रत्यक्ष शाखा ये करीब 45 परसेंट होता है बाकि शेश मंदलों में इसी वर्ष प्रत्यक्ष शाखा शुरू करने का संग कल्पा हमारा सबका है कि यह जो प्रत्यक्ष दिन आपको मिलेगा इसमें संग शाखा विस्तार के लिए सविंसकों के प्रक्षिक्षन के लिए और समाज के लोगों से मिलने के लिए क्या क्या काम हुए उसके सारी जानकरी है तो यह शाखा विस्तार करने वाले जो स्विंसकों होते हैं अब रोजी-्रोटी कामकाज में से समय निकालकर प्रवास करते नए स्थान पर जाते हैं कि किस प्रकार के लोग काम करने माले होते हैं तो एक बार पैंडिमिक के पहले मैं विजय बड़ा स्टेशन गया था वहां से मुझे चैन नहीं जाना था कि तो प्लैट्फरम नंबर डिस्प्ले नहीं हो आता इसलिए मैं ब्रिज चड़कर ऊपर खड़ा रहा और स्थानिक लोकल कार्यकरता प्लैट्फरम टिकेट खरीदने के लिए पूश्टाश करने गया वह जहां आएगा जहां बताएगा वहां वहां मैं ब्रिज उत्रूंगा इतने में कूली ने मेरे लिए महां पर कुर्सी ला कर दी मैं बैठा और उसने अपना खुद का परिचे दिया कि विजयवाडा महानगर में एक नगर का वो नगर कारेवा है संग का बदादिकारी है ति मैंने पुछा कि आपने मुझे कैसे फैचाना उसका उत्तर था अभी इसी वर्ष मैंने नाकपुर का तुर्टी वर्ष बर्ग किया है यानि कुली 25 दिन छुट्टी लेकर नाकपुर के वर्गे में जाकर आया है वहां उन्होंने का कि मैंने आपका बोद्धिक सुना था और आपने हमारे एक बैठग ली थी यानि सब प्रकार के स्तरके कारे करता आपने कामकार में समय निकाल कर जो संगकारे विस्तार के लिए क कामकरते है उसकी बारे में काफी जानकारी यहां पर है कि संग का शाथापदी वर्ष आरंब होने से पहले संगकार्य को सभी मंदलों तक पहुंचाने के दुरूष्टी से और कारे के दुरूडिक रण के दुरूष्टी से एक शातापदी विस्तारक कि लोग निकले अप से दो साल समय देकर लोग काम करें तैसे अब तक अभी 1300 विस्तारण निकले हैं और गणी 1500 विस्तारण और निकलने की संभावना है कि संगय कार्य तीन स्थर पर चलता एक कार्य करता निर्मान व्यक्ति निर्मान तो शाखा के मात्यम से होता है एक समाज में राश्टिये विचारों का जागरन करना और समाज को साथ लेकर समाज में परिवर्थन करना तो जो जो देश बर में ऐसे प्रमुख कार्य उनकी जानकर आपको यहां पर इस प्रतिवेद दिन में आपको पढ़ने को मिलेगी जो संगह के बारे में नाम सुनते हैं संगह को रोणते हैं खोशते हैं कहां मिलना किसको मिलना पता नहीं है ऐसे लोग संगह की वेबसेट पर जॉइन आरे से के माध्यम माध्यम से अपने रेक्वेस्ट भेशते हैं तो 2017 से 2022 इन छे वर्षों में कुल साथ लाग 25 हजार रिक्वेस्ट आई है एक लाग 20 रिक्वेस्ट आ रही है ज्यादा तर ट्वेंटी टू थर्टीफाइज के युबक होते हैं जो टेक से भी होते हैं कि इनमें 70 परसेंट युबक समाज के लिए कोई सेवा करना चाहते इसलिए संग में जूड़ना चाहते बाकि बाकि थर्टी परसेंट के अन्याने बिन्दे बिन्दे कारण हो सकते हैं कि यह भी ध्यान में आया उब्जर्वेशन कि जब कोई संग का विरोध करने के लिए संग का वारें जोटे आरोप करते हैं कि आजकल की पीडिया ऐसे बड़ों की बात सिधी तो सफिकर नहीं करते तुरण गूगल कर लेते हैं चेक करते हैं यह लोग पिर संग को जानने के लिए देहने के लिए संग की वेबसेट पर जाते हैं और संग में जोड़ने की रिक्वेस्ट बढ़ती है यह हमारा कि अब यह वैसे प्रेस ब्रीफिंग है इसलिए संग को लेकर बाकि सारे जो प्रश्ण आपके मन में होंगे वह आप 14 तरिक को मानने सरकारिवा प्रेस्ट कॉंफरस्ट करने वाले हैं उनके लिए आप सुरक्षित रखी है इस बैठक में अभी एक प्रस्ताव पारित होग हम स्वाधिन्ता का अमुरत होसोत कर रहे हैं परंतु स्वाधिन्ता स्वदेशी स्वतंत्र स्वावलमन में जो स्व है तो यह भारत के स्व के प्रकाश में भारत की विकास की नीतिया बने इस भारत को स्वह के प्रकाश में आगे बढ़ने के लिए समाज का इनिशेटिव बढ़े, समाज का सहभाग बढ़े यह स्वह क्या है उस दुरुष्टी से समाज ने क्या करना थे इसके बारे में आभान करने वाला एक प्रस्ता यहां पर पारित होगा उसके साथ-साथ भगवान महावीर जी के महापरिनिर्वान के 2550 वर्च पूर्ण हो रहे हैं तो उस निमित तो उनके जीवन संदेश और आज हमको उसमें से क्या सेख लेनी है इसको लेकर एक स्टेट्मेंट यहां पर जारी होगा स्वामी देयानंदर सरस्वधी जिन्हों ने आरे समाज के स्थापना की थी तो उनके जन्म को और दोसोवर्श पूर्ण हो रहे उसने मीत तो उनका कांट्रीभिशन और उनका मेसेज इसको लेकर और शिवाजी महराज के राज्जा भिषेक को अब इस वर्ष तीन सो परकास पूर्ण हो रहे हैं तो शिवाजी के राज्जा भीषेक हो उस समय कि किनी जानकारी दी जाएगी बैठक के वारें को जग्यासा तो आप पुछ सकते हैं बाकिया इन्दम महत्व की जिग्यासा आप 14 के लिए कि रखी है कि पर्था मरग दूर्था मरग और किस उमर में किया जाता है और कितने दिन का होता है कि पर्था मरग होता है 15 से 40 आयू के लिए 20 दिन का होता है कि दूर्थी वर्ष भी कुछ नों को शाखा का दाईत वो लेने वाले कारे करता हों के लिए 20 दिन का होता है वो करीव 17-18 से लेकर 40 तक होता है और तूर्थी वर्ष होता है एक जिनलास्तर का दाईत वो जिनके पास ऐसे कारे करता हों को ट्रेनिंग के लिए होता है यह करीव 20-40 ऐसे होते हैं यह सबीश तरोव पर चालीश प्लस लोगों के लिए बिस्पेशल वर्ग होते वह वी 20-25 दिन के होते हैं हां इनसे पहले होता है इनसे पहले होता है थन्यवादी है और उसमें प्रतों वर्ष के बर्गा परांत कर परांत ने एक दो भी होते हैं दुटिवर्ष के वर्ग क्षेत्र शाद्जोन वाइज होते हैं इस वर तेरा होने वाले और तुरुतिवर्ष का वर्ग के वाल नाकपुर में एक होता है रिनार्ग Snoran, जो बहुत सारे संगटनों को भी आमंत्रित किया है किन बिंदु नागे ंपे विश्यों पर चर्चा की जाएगीि और कितने संगठन है तो संघ के वैचारी कांदोलों का भाग है वो इसलिए यहां पर आते हैं यहां उनको अपने संगतन की जानकर ही देने का केवल यहां पर थोड़ा समय मिलेगा एक संगतन को शाहिए कर सकते हैं चर्चा सुन सकते हैं उसके लिए किस उमर में किश इसने सिक्षा गरहन की है और उसको आके क्या करना चाहिए इसके लिए कोई हमारे से कल भी लोगों ने परसंद पूचा था तो हमने कहा भी आप से पूचके बताएंगे सब्सक्राइब सारे देश में नोकरी मांगने वाले नहीं तो नोकरी देने वाला अंट्रेशिप स्वदेशी सहकरेता इन तीन मुद्दों पर स्वरोजगार का एक अभ्यान चल पड़ा है इसके संख्या बढ़ रही है तो पढ़ाई पूर्ण होने बाद किसने कितना पढ प्रोट्सान देना ट्रेनिंग देना सपोर्ट करना यह काम स्थान सर्व चल रहा है विशेश्था स्वदेशी जागरन मंच के माध्यम से उनके साथ अनेक संगठन जुड़े है यह काम खुब अच्छा कर रहे है चलिए ठीक है आप सब का धन्यवाद अभी साथ दिन के ब अब लेगा शाखावान मिलेगा कमपरजन नहीं मिलेगा तो प्रचार विश्चा आपको देजेगा आप मांगेंगे आपने बताया कि इसके बाद इतने वर्गे वह तो तो करल में है तो साथ दिन के बाद आने वाले हिंदु नौवर्ष के निवीत आप सब को हर देख बदाई हर शुब अच्छा स्पोर्ट्समन लोग है बहुत सारे साखा में महिलाओं को जोडने के लिए क्या कुछ किया जा रहा है और कम से कम प्रभोधन आत्म कार्यक्रमूंद का स्वह वह वह इस प्रकार का विचार चल रहा है यहां इस बैठा के बाद आपको सरकार हो इसके बारे जान करे देंगे जली रन्यवाद आपका